नीम का इस्तमाल आईरुएद में एक आशदी के रूप में किया जाता है। नीम की पतियों में मौजूद शक्तिशालिक गुण स्किन से लेकर शरीर की कई सारी बिमारियों को दूर करते हैं। स्किन पर मुहासों के निशान हो या फिर दाग धब्बे हो। स्किन की सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए नीम का इस्तमाल किया जाता है। नीम की पतियों में एंटी इंफ्लोमेटरी, एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी बेक्टेरियल गुण मौजूद होते हैं। जो स्किन को बहतर बनाने में काफी उपयोगी होते हैं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शियर कर रही हूँ नीम की फेस पैक जो स्किन का लो तो बढ़ाएंगे ही साथ ही दाग दबों को भी दूर कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें लेना है एक चमच नीम का पाउडर। इसके बाद इसमें ऐड़ कर देना है एक चमच बेसन। अब इसमें गुलाब जल डाल कर इसका एक पेस्ट तयार कर लेना है। इसे लगाने से पहले अपने फेस को अच्छे से वाश कर ले। इसके बाद इसे अपने फेस पर अच्छे से लगा ले और 15 मिनट बाद फेस को वाश कर ले अगर आपके फेस पर एक्ने, मुहासे और पिग्मेंटेशन है तो नीम से बना हुआ ये फेस पैक आपकी इन सभी परिशानियों को दूर कर देगा बेसन स्किन की अच्छे से क्लेंजिंग करता है जो चेहरे से डेट स्किन सेल्स को हटाता है और साथ ही तुचा की गहराई से सफाई भी करता है इसके अलावा नीम में एंटी बैक्टिरियल और एंटी इंफ्लमेट्रिक गुर्ण मौजूद होते हैं जो स्किन से जुड़ी समस्याओं को दूर कर सकते हैं हपते में दो बार आप इसका यूज़ कर सकते हैं सबसे पहले हम लेंगे एक चमच नीम का पाउडर इसके बाद इसमें एड़ कर देंगे आदे चमच कस्तूरी हल्दी यानि की वाइल टर्मरिक वाइल टर्मरिक में एंटी सेप्टिक और एंटी बैक्टिरियल गुन पाई जाते हैं जो पिंपल्स और दाग दबों को दूर कर चेहरे को साफ सुत्रा और बेदाग बनाते हैं इसके बाद इसमें एड़ कर देना है हनी हनी के इसमाल से स्किन पर एजिंग के साइन कम होते हैं इससे डेमेज हुई स्किन रिपियर होती है और स्किन एक्सफोलियेट होती है दाग दबे हलके होते हैं शेहत के इसमाल से स्किन मॉस्चराइज भी होती है इसके बाद इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और अपने क्लीन फेस पर इसे अच्छे से लगा ले 10-15 मिनट तक इसे ऐसे ही लगा रहने दे और फिर चहरे को साफ कर ले इसके बाद चहरे पर मॉस्चुराइजर लगा ले हपते में दो बार आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं इसके इस्तमाल से चहरे के दागदब्बे दूर होंगे और चहरे क्लोइंग नजर आएगा सो फ्रेंड्स यही थी मेरी आजकी वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू सो मच यह वीडियो पस्ट वीडियो में